पिछले साथ दिनों से छे थाने की पुलिस लगातर मुकामा के बाहुवले विधायक अनन्द सिंग के गिरफतारी के लिए छापे मारी कर रही है लेकिन अब तक वो किसी के हाथ नहीं लगे हैं ऐसी में उनके गायव होने के बावजूद उनका खौफ अभी भी बरकरार है बिहार के पूर्व IPA सदिकारी अमिताव दास ने अनन्द सिंग से खुद की जान को खत्रा बताया है उन्हें डर है कि अनन्द सिंग उन्हें मरवा देंगे इसी डर से अमिताव दास ने DGP गुपतेश्वर पांडे से सुरक्षा की गुहार लगाई है DGP को लेटर लखकर उन्हें सुरक्षा के लिए दो गुर्खा जवानों की मांग की है अमिताव दास ने DGP गुपतेश्वर पांडे को भीजे गए लेटर में लिखा है कुमार राकेश को एक लेटर लिखा था चिट्टी में उन्होंने बाहुवले विधायक अनन्ज सिंग के घर पर AK-47 सहित अत्या धोनिक हत्यारों का जखीरा होने की गोपनिये सूचना दी थी इस लेटर में उन्होंने लिखा कि 5 मार्च 2009 को उन्होंने मुकामा विधायक अनन्ज सिंग के बारे में सूचना दी थी कि बाढ़ के लदमा में उनके आवास में AK-47, AK-56 और लाइट मशीन गन सहित कई अवैध हत्यारों का जखीरा है इस सूचना की बाद 16 अगस्त 2009 को पूरे 10 साल बाद विधायक के आवास पर पूलिस ने छापे मारी कर AK-47 बरामद कर लिया सूचना सही साबित हुई, सत्यमीब जैते उन्होंने लेटर में आगे लिखा कि अब विधायक अनन सिंग उनकी हत्या कराने का शडियंतर रच रहे है उनके गुर्गों को सुपारी दी जा चुकी है इसलिए ततकाल BMP से दो गोरखा जवान उपलब्द कराये जाए अमिताफ दास ने दावा किया कि अनन सिंग उन्हें अपनी हालिया समस्याओं के लिए जिमेदार मानते हैं और इसलिए उन्हें मारने के लिए हत्यारों को सुपारी दी है दास ने मीडिया से बाचित के दोरान कहा कि मैंने 24 साल तक IPS अधिकारी के रूप में काम किया है मेरे पास अभी भी पूरे राज में खबरीयों का नेटवर्क है और उन्होंने मुझे इस बात की चेताबनी दी है अनन्त सिंग संभव तक मानते हैं कि मेरी वज़ा से पुलिस उनके पीछे पड़ी है दास ने कहा कि अगर पुलिस मुख्याले से सुरक्षा नहीं मिली तो मैं हाई कोट के शरण में जाऊंगा जानमाल के सुरक्षा की गुहार लगाते हुए पूर वाईपियस अमिताफ कुमारदास ने कहा कि वे हमेशा दहश्यत और तनाव में रहते हैं घर से बाहर निकलना तो दूर घर के अंदर भी खुद को सुरक्षेतन नहीं मान रहे हैं उन्हें डर है कि कभी भी उनकी हत्या की कोशिश हो सकती है अगर उनके साथ कोई अप्रिय घट ना हुई तो इसकी पूरी जिम्यदारी बिहार पुलिस मुख्याले की होगी आपको बता दें कि अमिताफदास बुद्धवार को डीजीपी से मिलने गए थे लेकिन उनसे मुलाकात नहीं हो पाई थी हलाकि लेटर देने के बाद पूर वाईपे साधिकारी अमिताफदास को सुरक्षा के लिए दो बॉडिगार्ड दिये गए हैं इसकी सूचना उनको पुलिस मुख्याले ने दी है जिसके बाद अमिताफदास ने डीजीपी के प्रती अपना आभार जता है आपको बता दें कि 16 अगस्त को बाहुवली विधायक अनन सिंग के लद्मा गाउं में पैतरी घर से पुलिस ने 147 और दो हैंड ग्रेनेड बरामद किये थे बरामदगी के बाद से अनन सिंग फरार चल रहे है विधायक अनन सिंग के खिलाफ आमस एक्ट, गैर कानूनी गतिविधी कानून और विसफोटक एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है फरार होने के बाद अनन सिंग ने दो वीडियो भी जारी किया जिसमें उन्होंने तीन से चार दिन के अंदर सरेंडर करने की बात की थी लेकिन अब तक उनकी कोई खोज खबर नहीं मेरी है वैसे उमीद की जा रहेगे कि वो जल्द ही आतमसमरपन कर देंगे आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं और इस तरह के और बेंफॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल दस जेट प्लेस को सबस्क्राइब कर लें और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हूं तो हमारे पेज को लाइक करें और फॉलो करें शुक्रिया